आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। हमारा आज का टॉपिक कोणार्क मंदिर से संबंधित है। आज के वीडियो में मैं आपको कोणार्क मंदिर से संबंधित कुछ ऐतिहासिक और कुछ पौराणिक जानकारी देना चाहूँगी। हमारा आज का प्रश्न है, कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने, कब और कैसे किया था? तो आइए जानते हैं इस प्रश्न का उत्तर। कोणार्क मंदिर का निर्माण तेरहवीं शताब्दी में 1238 से बारह ईस्वी के बीच में गंगा वंश के राजा नरसिंहदेव प्रथम ने करवाया था। वर्तमान समय में यह कोणार्क मंदिर पूर्वी उड़ीसा के पवित्र शहर पुरी के निकट स्थित है। इसका निर्माण लाल बलुआ पत्थर और काले रंग के ग्रेनाइट पत्थरों से हुआ है। तो ये हो गया है इस प्रश्न का उत्तर कि इसका निर्माण किसने, कब और कैसे किया था। इससे जुड़ी हुई एक रोचक पौराणिक कथा है, मैं उसकी जानकारी आपको देना चाहूँगी। भगवान कृष्ण के पुत्र साम, जो कि लगभग 12 वर्षों से लकवा के रोग से ग्रस्त थे, उन्होंने इस रोग से मुक्त होने के लिए चंद्रभागा की नदी के सागर संगम पर कोणार्क में लगभग 12 वर्षों तक सूर्यदेव की कठिन तपस्या की थी। उनकी इस तपस्या से प्रश्न हो, प्रसन्न होकर सूर्यदेव ने उन्हें रोग मुक्त कर दिया था। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सूर्य देवता सभी रोगों के नाशक थे। रोग मुक्त होने पर साम ने कोणार्क में सूर्य देवता का एक भव्य और विशाल मंदिर बनाने का संकल्प किया था और इस प्रकार से ये पौराणिक कथा यहाँ पर पूर्ण होती है। इसके अलावा अब हम इसकी विशेषताएं जानेंगे। तो चलिए जानते हैं इस कोणार्क मंदिर की विशेषताएं। जैसे कि पीछे स्क्रीन में आप लोग देख रहे हैं, तो अलग-अलग एंगल से आपको दिखाई पड़ेगा जो विशेषता मैं आपको बताना चाहती हूँ। इस मंदिर का दूसरा नाम आदित्य मंदिर भी है। सूर्य का दूसरा नाम आदित्य है, इसलिए इस मंदिर को आदित्य मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। यह मंदिर 24 पहियों पर टिका हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह मंदिर कलिंग वास्तुकला के बेहतरीन नमूनों में से एक माना जाता है। इसकी खासम खास विशेषता यह है कि कोणार्क में बने इस विशाल और भव्य मंदिर को सूर्यदेव की रथ की तरह बनाया गया है। इस मंदिर का मुख्य आकर्षण इसके प्रवेश द्वार पर बनी विशाल रथ की मूर्ति है, जिसे सात घोड़े खींचते हैं। घोड़ों की नक्काशी कुछ इस तरह से की गई है, मानो ऐसा जान प्रतीत होता है कि वे घोड़े सचमुच दौड़ रहे हो। इतनी जानकारी के साथ मैं आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करना चाहती हूँ। तो आशा करती हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और फ्रेंड्स लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही महत्वपूर्ण और रोचक जानकारियों के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.